इस देश में अलग अलग नाम वाले अनेक चैनल हो गए हैं, मगर सब हैं तो गोदी मीडिया ही। भारत की पत्रकारिता में स्वर्ण युग तो कभी था भी नहीं, लेकिन आज के दौर की तरह भस्म युग भी नहीं था। भस्म युग से मेरा मतलब है जहां इस पेशे की हर अच्छी बात तेज गति से भस्म की जा रही हो। यह दिन भी आना ही। इस समय मेरे रास्ते निश्चित नहीं हैं, निश्चित हैं तो सिर्फ हौसला है। उसका भी क्या भरोसा, कभी आसमान में होता है कभी पाताल में। एक यूट्यूब चैनल बनाया है रवीश कुमार ऑफिशियल, और फेसबुक पेज भी है रवीश का पेज, इसे सब्सक्राइब कीजिएगा। अब मैं यूट्यूब पर ही नज़र आऊँगा, NDTV इंडिया पर नहीं। Thanks Richard uh, for having me here and uh, thanks for having a show uh, like The Listening Post where you analyze uh, uh, media from across the globe. Uh, uh, my decision to leave NDTV was not based on guts only. Uh, मैं जानता था कि कौन आदमी आ रहा है और कौन आदमी जा रहा है। जो पत्रकारिता या जितनी भी पत्रकारिता हम कर सके, जब NDTV डॉक्टर रॉय के पास था और हम लोगों ने बहुत लिमिटेड रिसोर्स से, बहुत तरह के चैलेंजेस से जो हम कर पाए, जो आ रहा था उसके पास मुझे पता था कि पैसा तो बहुत है मगर वो सवाल पूछने की हिम्मत नहीं कर सकता है। लेकिन अगर आप कंटेंट उनका देखें तो उससे बहुत साफ हो जाता है कि ये मीडिया ये मीडिया दो दो मास्टर को सर्व करने के लिए आया है। एक मास्टर जो उसको ओन करता है और एक मास्टर जो पॉलिटिकल मास्टर हैं एक तरह से। बाद में कई एंकरों ने उसे छोड़ा भी, तो मुझे कोई शक नहीं था कि ये कौन है, who is he. धरती पे जितने भी न्यूज़ चैनल है वो खरीद सकते हैं, पर मोदी सरकार से सवाल नहीं पूछ सकते हैं।
With that power.
इससे मैं भारत में फर्जी डिग्री बांटने वाले बहुत इंस्टीट्यूशंस हैं। सो न्यूज़ चैनल में भी फर्जी सर्टिफिकेट बांटने वाले एंकर आ गए। And this anchor, particular anchor you ask about, ही उनको उसको भी याद नहीं होगा कि कितने लोगों को एंटी नेशनल बोला है, कितने लोगों को गद्दार ट्रेटर बोला है, कितने लोगों को आतंकवादी बोला है।
Goswami.
सुप्रीम कोर्ट के बहुत सारे ऑर्डर हैं जिसमें इस तरह के मीडिया को क्रिटिसाइज किया है कोर्ट ने कि वो कम्युनलाइज कर रहा है, वो हेट हेट को स्प्रेड कर रहा है। लेकिन आप जब भी रिचर्ड क्वेश्चन करेंगे इस इंडियन मीडिया को, वो आके कहेगा कि आपने इंडिया को क्रिटिसाइज कर दिया। जब 2014 आया उसके बाद जिस तरह से सैकड़ों न्यूज़ चैनल ने दिन रात कम्युनल एजेंडा समाज में फैलाना शुरू किया, तो जो कॉमन मासेस था वो बहुत इनोसेंट था। वो 2014 के पहले मीडिया को जिस लेगेसी से देख रहा था, जिस ट्रस्ट से देख रहा था, 2014 के बाद उसी ट्रस्ट से देख रहा था और वो उसके ट्रैप में फंस गया और विश्वास करने लगा कि एक धर्म के लोग हमारे लिए खतरा हैं। तो ये काम सरकार अपनी ज़बान से नहीं बोल सकती थी क्योंकि बहुत सारे लिमिटेशंस हैं। तो जो काम सरकार ऑफिशियली नहीं कर सकती थी वो काम न्यूज़ चैनल करने लगे और वो प्रोवोक करने लग, लगे लोगों को।
So, so, so what you're saying is, in a way, the news media are saying the government's quiet part out loud.
या या सो वो एक तरह से सरोगेट पेरेंट्स कोई और है और ओनर कोई और है उसका।
Members of the Prime Minister's party, the BJP, uh, and those who support the party take issue with your journalism. They say that everything's bad in your eyes, that you ignore any stories of progress or positivity in India. Uh, is there any legitimacy to that criticism? Are you guilty of being hyper-focused on the negative?
No, I'm not guilty. This is a false na- narrative. Any, and this, uh, they apply this narrative against anyone, not only me. My job is to ask question, especially when Prime Minister goes and invites some film star to give a, a scripted kind of interview.
मतलब आपको नींद आती ही नहीं है साढ़े तीन चार घंटे के बाद?
If you wanted to say that you have done so much, you should not have invited Akshay Kumar. You should have invited Ravish Kumar. Then my questions would have given you a chance to say that you have done so much for this country.